हेलो दियरेट्स फेंड्स वेलकम डू माई चैनल जियार टिक्टूरियल इस वीडियो में हम कुशन नूमबर टू को सॉल्फ करेंगे एक्सराइज 8.4 में से और यह चैप्टर क्लास 10 की किताब से है जिसका नाम है इंट्रोडक्शन टू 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 अगर मैंने लापास जितने भी रेशियोज हैं यानि साइन ए कॉसे टैन ए कोट ए एंड को सेक ए सेक ए के टर्म में हमें इन सब को लेकर जाना है ठीक है इनके लिए जो आइडेंटिटीज यूज होगी मैं वो लिख देता हूं और कैसे कैसे करेंगे हम आसानी से इसको समझेंगे अग कि जो आइडेंटिटीज यूज होंगी वो यह है कि साइन स्कॉर ठीटा कॉस स्कॉर ठीटा बराबर होता है और इनके रैसिप्रोकल्स भी हमें याद होने चाहिए तो जैसे जैसे यूज होगा वैसे वैसे मैं बताता चलूगा कि किसका रैसिप्रोकल क्या है तो प्रैक्टिस के साथ यह चीज़ें याद हो जाते हैं तो अगर मैं देखूंगा के साथ डारेक्ट रोलेशन में कौन है तो अगर मैं देखूं कि आपको यह याद होना चाहिए कि पंडित बद्री परसाथ जो हो है क्णित बद्री परसाथ हर हर बोली एक ट्रिक समझ लीजिए जो यह बताता है कि साइन आनुका है टैन का रेसिप्रोकल कॉट होता है और इससे हमें ये भी पता चल जाता है कि साइन ठीटा पी अपन एच पी बोले तो परपेंटेकुलर एच बोले तो हाइपोटनियूस ठीक है तो सैक के साथ डैरेक्ट रिलेशन में क्या है कॉस होता है कॉस ए का उल्टा होता है सैक ए ठीक है तो देखिए कॉस जो है वो डैरेक्ट इन टर्मम्स अफ ऑफ सैक ए के टर्म में चला गया अब मैं देखूंगा के सैक और किसके साथ डैरेक्ट रिलेशन में थो यहां से देखने से पता चलता है sec 10 के साथ इस identity से direct relation में है तो मैं इस identity का use करके उसको convert करूँगा जैसे मैं यहां लिख सकता हूँ 1 प्लस 10 square theta equal to sec square theta होता है अगर मैं यहां से सिर्फ 10 square को छोड़ दूँ तो यह 1 जो है इधर जाकर minus में हो जाएगा तो यह हो गया minus और देखिए जब square क्योंकि 10 square है तो जब square को हटा जाता है तो यहां पर चला जाता है हमारा root बन जाता है तो 10 हमारा 10 theta बोले तो theta यहां पर क्या है a है तो यहां पर भी हम theta a कर लेते हैं तो 10 a under root sec square a minus 1 के परावर चला गया ठीक है अब देखिए sec के साथ जो direct relation में थे वो easily आ चुके है ठीक है अब मैं देखूं कि मुझे क्या है sign को भी लेकर आना है 10 को भी लेकर आना है और cot को भी लेकर आना है मुझे पता है 10 के साथ direct relation में क्या है यहां से अगर मैं देखूं 10 जो होता है वो reciprocal को लगता है cot के यानि 10 A cot A जो होता है वो 1 upon 10 A के बराबर होता है तो क्या मैं 10 A की जगे पर लिख सकता हूँ जो value मैं ला चुका हूँ तो मैं बिल्कुल यहां पर लिख सकता हूँ 10 की जगे पर अंडरूट sec square A minus 1 तो मेरा cot A भी sec A के साथ relation में जा चुका है ठीक है अब मैं देखूँगा मैं क्या देखूँगा कि मेरा cot A और 10 A जा चुका है तो मैं मुझे यह भी पता है कि 10 A जो होता है इसके अलावा 10 A क्या होता है 10 A sin A upon cos A के बराबर भी होता है होता है की नहीं होता है तो मैं यहां से sin की value ला सकता हूँ ठीक है कैसे ला सकता हूँ यह जो sin के साथ cos है यह divide में जब यह 10 के साथ जाएगा तो यह multiply हो जाएगा इदर आकर और यहां पर sin हमारा बचेगा मुझे 10 A भी पता है cos A भी पता है तो मैं easily यहां पर put करके ला सकता हूँ value तो कैसे लाँगा वो मैं बता देता हूँ तो 10 A के जगे पर रखूँगा मैं seg square A minus 1 क्योंकि यह root में है और cos के value जो है 1 upon seg है तो cos के जगे पर 1 upon seg लिख दूँगा equal to sin A ठीक है अब देखिए जब कोई चीज ऐसे होती है यह समझे कि 1 into 3 by 4 तो यह जो 1 है ना यह 1 सिर्फ 3 के साथ multiplication में है और जो divide में है वो divide में ही रहने की कोईश्च करेगा तो यहाँ देखिए जो divide में है वो divide में ही रहेगा यानि मैं इसको लिख सकता हूँ यहाँ पर थोड़ा सा आगे बढ़े आता हूँ कि sin A क्या हो जाएगा यह जो numerator में है 1 के साथ multiply होगा और 1 के साथ कोई भी multiply होता है तो वो ही रहता है तो यहाँ लिख दूँगा under root sec square A minus 1 divide में sec A है तो sec A हमारा आ जाएगा तो इस तरीके से हमारा sin A भी आ चुका है और मुझे पता है कि sin जो है वो reciprocal होता है cosac के तो cosac भी easily आ सकता है तो मैं यहाँ भी लिख दूँगा cosac A equal to 1 upon sin देखे sin का reciprocal है और sin के value तो already यहाँ पर आ चुकी है तो मैं इसको just reciprocal कर दूँगा तो cosac के value बता चल जाएगी तो यहाँ से मैं सीधे-सीधे लिख सकता हूँ यहाँ पर cosac A equal to देखे यह क्या है root sec square A minus 1 divide by sec A तो इसका reciprocal करूँगा क्योंकि cos A A जो हैता है sin का reciprocal होता है तो मैं जो numerator में है वो denominator में चलाएगा और denominator वाला numerator में चलाएगा और इस तरीके से मेरी cos A की value जो है आसानी से आ चुकी है तो यह तरीके होता है हमारे पास किस तरह से हम किस identity का इस्तमाल से कहां कहां जा सकते हैं और क्या हम सोच सकते हैं कौन सा formula हमारे लिए easy होगा कैसे जाना easy होगा तो यह depend करता है हमारी practice में तो प्रैक्टिस करते रहिए और पर रहिए मेरी वीडियो के साथ मुझे लगता है कि आपको वीडियो यह समझ में आये होगी नहीं आये होगी तो मैं बस यह ही कहना चाहूँगा कि कमेंट करके ज़रूर होता हैं कि कहां पर आपको परिशानी है Thanks for watching my videos